Hello friends, welcome back to our channel. आज की इस Video में हम SBI Magnum Mid Cap Fund का कंप्लीट रिव्यू करेंगे, देखेंगे कैसे रिटर्न्स इसमें आ रहे हैं, किस टाइप का रिस्क लिया गया है, कैसा इसका पोर्टफोलियो है। दोस्तों, हमारे एक सब्सक्राइबर सुब्रता जी ने इस पे एक डिटेल्ड Video बनाने के लिए बोला, जिसके लिए मैं SBI Magnum Mid Cap Fund पे ये Video बना रहा हूँ। तो अगर आपको भी किसी टॉपिक पे कोई Video चाहिए या किसी म्यूचुअल फंड की स्कीम का रिव्यू करना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उस पर भी Video बनाने की। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। Friends, SBI Magnum Mid Cap Fund में अगर आप invest करने की सोच रहे हैं तो आपका टाइम होराइजन कम से कम सात से आठ साल का होना चाहिए, क्योंकि ये एक मिड कैप ओरिएंटेड फंड है, यानी अपना मेजर पैसा मिड कैप स्टॉक्स में लगाता है। तो ये ऐसे फंड्स जो होते हैं mid cap fund, small cap funds comparatively risky होते हैं, तो इनमें सात आठ साल का टाइम लेके चलें तभी अच्छा रहता है। फ्रेंड्स, ये स्कीम लॉन्च हुई थी 29 मार्च 2005 को, यानी 19 साल इसको कंप्लीट हो गए हैं। इसका प्राइस पर यूनिट यानी एनएवी है 209.8 का, एक्सपेंस रेशियो है 1.7%। एक्सपेंस रेशियो हमें बताता है कि कितनी फीस हमारी म्यूचुअल फंड में से ली जाएगी उस फंड को मैनेज करने के लिए। इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट यानी एयूएम है 16,856 करोड़, यानी लोगों का इतना पैसा इस स्कीम में इन्वेस्टेड है। मिनिमम investment की बात करें तो आप 5000 लमसम से कर सकते हैं, एडिशनल investment 1000 से स्टार्ट कर सकते हैं और मंथली एसआईपी 500 से स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है। अब इस स्कीम का मार्केट कैप अगर देखें तो लार्ज कैप यानी टॉप 100 स्टॉक्स में 8.37% का एक्सपोजर है। मिड कैप कंपनीज यानी 101st से लेके 250th company जो होती है मिड कैप कंपनी, उसमें ऑलमोस्ट 66% का एक्सपोजर है और बाकी जो सारी कंपनीज होती हैं स्मॉल कैप कंपनीज उसमें 17.5% का एक्सपोजर है। अब इसका पोर्टफोलियो देख लेते हैं। टोटल 71 स्टॉक्स में investment स्कीम में किया गया है। एट प्रेजेंट टॉप 5 स्टॉक्स की पोर्टफोलियो है 18.88%, टॉप के 10 स्टॉक्स का एक्सपोजर है ऑलमोस्ट 32% का, टॉप के 3 सेक्टर्स का एक्सपोजर है 26.85% का। अब देख लेते हैं पहले टॉप के 5 स्टॉक्स कौन से हैं। CRISIL, Torrent Power, Thermax, Sundaram finance, Tube Investments of India है टॉप के 5 स्टॉक्स। और जो नेक्स्ट 5 स्टॉक्स हैं, पहले 5 स्टॉक्स के बाद के स्टॉक्स, वो देख लेते हैं। Indian Hotels Company, Schaeffler India, Max Health Care Institute, KPR Mill, Bajaj Finance जैसी कंपनीज आपको मिल जाएंगी इसमें जो नेक्स्ट 5 स्टॉक्स हैं। तो हमने टॉप के 10 स्टॉक्स देख लिए हैं SBI Magnum Mid Cap Fund के। अब देख लेते हैं कैसे इसमें रिटर्न्स आ रहे हैं। पहले हम बात करेंगे लमसम investment यानी वन टाइम investment की। अगर किसी ने 1 लाख रुपए invest किया है तो कितना परसेंट रिटर्न आया है, कितना पैसा बना है, और कैटेगरी एवरेज से उसको कंपेयर भी करेंगे। कैटेगरी एवरेज हमें बताता है कि मिड कैप जो स्कीम्स हैं उन सभी स्कीम्स की जो एवरेज अगर रिटर्न निकालें तो उसको बोलते हैं कैटेगरी एवरेज।
वन ईयर में वन लाख का अमाउंट बना है one lakh forty two thousand, forty two percent की रिटर्न आई है। कैटेगरी एवरेज में 52 परसेंट की रिटर्न आई है। तो पिछले एक साल में अंडर परफॉर्मेंस है इस फंड में, रिटर्न थोड़ा कम दिया है इस फंड ने। तीन साल पहले की रिटर्न देखें तो वन लाख का ऑलमोस्ट डबल बना दिया है, one lakh ninety nine thousand, twenty five percent की रिटर्न आई है। कैटेगरी एवरेज में भी सिमिलर रिटर्न देखने को मिली है। पांच साल का पीरियड में अगर देखें तो वन लाख का अमाउंट बन गया है two lakh eighty one thousand, which is good, twenty three percent की रिटर्न है। कैटेगरी एवरेज से कंपेयर करें तो वहां पे भी 22.23% का रिटर्न है। एक साल के पीरियड में कैटेगरी एवरेज को अंडर परफॉर्म किया है इस फंड ने, लेकिन तीन साल और पांच साल के पीरियड में बराबर सा रिटर्न दिया है इस फंड ने। दस साल के पीरियड में अगर देखें तो वन लाख का अमाउंट बना है सिक्स लाख, छह गुना पैसा बना दिया है। वैसे तो बहुत अच्छी रिटर्न है देखा जाए, क्योंकि एफडी में करोगे या पोस्ट ऑफिस का किसान विकास पत्र लोगे तो नौ साल सात महीने में डबल होता है। यहाँ पे दस साल में ऑलमोस्ट छह गुना बन गया है पैसा। रिटर्न आया 19.76% का, वहीं कैटेगरी एवरेज का 20% का रिटर्न है। तो बराबर सा रिटर्न मैं बोलूंगा कि बराबर सा ही रिटर्न है दस साल के पीरियड में भी। और जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है 2005 के मार्च से, तो इस फंड में वन लाख का अमाउंट बना है ट्वेंटी लाख नाइन्टी एट थाउजेंड, लगभग इक्कीस गुना पैसा करके दिया है। 17.32% की रिटर्न है। कैटेगरी एवरेज में, में रिटर्न है 20.9%। तो अगेन कैटेगरी एवरेज से थोड़ी सी इसने कम रिटर्न दी है। तो अगर रिटर्न्स के पैरामीटर्स पे देखें तो एक साल में तो इसने परफॉर्मेंस कम ही दिखाई है, बाकी तीन साल, पांच साल, दस साल के पीरियड में कैटेगरी एवरेज के बराबर का रिटर्न ये दे रहा है। और सिंस इंसेप्शन भी देखें तो कैटेगरी एवरेज से कम इसमें रिटर्न आई है। अब देख लेते हैं एसआईपी के बारे में। अगर किसी ने टेन थाउजेंड की एसआईपी करी है एक साल पहले तो अमाउंट बन गया है one lakh forty three thousand, return आया थर्टी सेवन परसेंट का। तीन साल पहले एसआईपी करी है तो फाइव लाख अमाउंट बन गया है, ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन परसेंट का रिटर्न है। पांच साल पहले एसआईपी करी है टेन थाउजेंड पर मंथ की तो अमाउंट बन गया twelve lakhs fourteen thousand seven ninety two, double हो गया पैसा धीरे धीरे दिया हुआ। पांच साल में छह लाख रुपए दिया और बारह लाख बन गया है, अट्ठाईस परसेंट की रिटर्न है। दस साल के पीरियड में देखें तो बारह लाख रुपए जेब से गया और अमाउंट बन गया बत्तीस लाख रुपए, अठारह पॉइंट आठ परसेंट की रिटर्न आई है। तो रिटर्न्स तो एसआईपी के अच्छे इसने बनाई दिए हैं। अब देख लेते हैं किस टाइप का रिस्क इसमें लिया गया है। कंपेयर अगेन करेंगे कैटेगरी एवरेज से। सबसे पहले स्टैंडर्ड डेविएशन देख लेते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन दोस्तों मैं हर वीडियो में बताता हूं कि बताता है कि कितना रिस्क है फंड में, कितनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, फंड कितना ज़्यादा ऊपर नीचे हो सकता है। फंड का स्टैंडर्ड डेविएशन है 13.77, कैटेगरी एवरेज का है 14.76, यानी कैटेगरी एवरेज से इसमें रिस्क कम लिया गया है। दोस्तों इसमें लो वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी as comparison to category average, मतलब फंड में रिस्क कैटेगरी एवरेज के मुकाबले कम लिया गया है, तभी आपने रिटर्न्स भी देखे तो कंपैरेटिवली इसमें कम है।
बाकी आप फंड्स को कंपेयर करोगे, जैसे H D F C mid cap को देख लो, क्वांट मिड कैप को देख लो, निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड को देख लो, तो रिटर्न्स पिछले एक दो साल में तो इसने कम दिए हैं थोड़े से उनके मुकाबले, क्योंकि रिस्क भी कम लिया गया है। शार्प रेशियो हमें बताता है कि एफडी वगैरह के मुकाबले, रिस्क फ्री एसेट के मुकाबले कितना ज़्यादा फंड रिटर्न दे रहा है। जितना ज़्यादा शार्प रेशियो उतना बढ़िया रहता है, स्पेशली एक से ऊपर तो होना ही चाहिए। इस फंड का है 1.02, कैटेगरी एवरेज का 0.95, तो बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स इसमें मिले हैं। अल्फा हमें बताता है कि बेंचमार्क के मुकाबले फंड में कितना अच्छा रिटर्न आ रहा है, कितना ज़्यादा रिटर्न आ रहा है। तो अल्फा 0.45 है, कैटेगरी एवरेज का माइनस पॉइंट सिक्स एट है। तो वैसे तो पता लगता है बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स है, लेकिन कोई बहुत ग्रेट अल्फा नहीं बोलूंगा मैं। रिस्क रेशियोज देख के उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है फंड, ठीक ठीक लग रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक न्यू investment स्टार्ट करने की सोच रहे हो mid cap fund में और आप रिस्क बहुत ही कम लेना चाहते हो, तो उस लिहाज से देखा जाए तो ये एक ठीक फंड लग रहा है SBI Magnum mid cap fund. लेकिन अगर आप दूसरे फंड्स को देखोगे जैसे H D F C mid cap opportunities fund, तो एट प्रेजेंट वो बेटर लग रहा है। बाकी फ्रेंड्स, अपनी investment करने से पहले अपनी रिसर्च भी जरूर करना, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं बनाता हूं। और दोस्तों, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में अपने Instagram Channel और बाकी अदर यूजफुल लिंक्स भी दिए हैं, आप एक बार जाके उनको भी एक्सप्लोर जरूर कर लेना। आज की वीडियो यहीं तक थी, अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching.